देखिए यह GKGS का क्लास नमर 15 है हम इससे पहले क्लास सवधा तक कभर कर चुके हैं GKGS का आप नहीं देखे हैं तो जरूर जा करके देख लिजिए एक चीज आपको हम बता देते हैं आज हम टेक्निकल का क्लास नमर 15 लिए हैं उसमें से एक सवाल था कि कौन सा बिटामिन है जिससे काटने के बाद पानी में बह जाता है। तो देखिए उसमें 2 बिटामिन होता है जैसे कि सब्जी है मॉनल ये आलू है ठीक है आलो को यदि आप धो कर कर के काटतें तब तो कोई दिकत नहीं है लेकिन पहले आलो को काट लेते हैं पहले आलो को काट लीजिए अउसके बाद धोईएगा तो 2 बिटामिन है जो पानी में बह कर के चले जाते हैं और generally वही 2 बिटामिन पानी में गुलनसिल होता बी औ से सी तो पूरी तरह से निकल जाते हैं वीटमीन जो पूरी तरह से निकल जाते हैं वाहर निकल जाते हैं थीक है क्योंकि उसमें बैटमीन घरे दीया आपको इस विडियो अब ठीक है जब कभी भी आप सब्जी को काटियेगा काट करके धोहिए तो vitamin B और C जो है पॉनी में बहकरके निकल जाते है जिसमें C तो निकल ही जाते हैं V का कुछ type पॉनी में बहकर निकल जाते हैं ओर आपको बताएथैं कि कौन सा vitamin जो है गर्म करने क्वाद नश्ट हो जाते हैं तो बिटामीन सी ज्यादा आप उसको गर्म किजएगा तो बिटामीन सी क्या हो जाएगा नश्ट मौले कि कोई सब्जी को खोवे दम तला रहा है तो उसमें बिटामीन सी क्या हो जाएगा वो खत्म हो गया वो नश्ट हो जाएगा ठीक है तो चलते हैं आ यानि इस गार्डन में जो भी कलाकिरती होगा वो सभी किसी पत्थर से ही निर्मान हुआ होगा जितना भी इसमें कलाकिरती बना हुआ वो पत्थर से ही निर्मान हुआ है या फिर इसमें जितना भी प्लांट होगा पत्थर है रखा हुआ पत्थर के बीच में दरार है उससे क्या होता है निकल जाता अब सोच लिए पत्थर या पहारी ऐसा इलाका है उच्छा बना हुआ उसमें प्लांट निकल जाते हैं तो देखिएगा वहां पे लोग घूमने चले आते हैं जाते हैं जाते हैं और उसमें कुछ कला किरती बना दीजिए ताब तो और वह भब हो बन आते हैं देखने के लिए आते हैं यह जो रॉक गार्डन था इस गार्डन का निर्मान करता था नेक चंदर सेनी जो है एक अधिकारी थे उन्हें सो संतावन में निर्मान करवाया था जब फिरी टाइम हुआ था उस समय इसके बारे में कहा था यह इन्होंने गुप्त रू लेगा पत्थर से ही कलाकिर्ती बन करके दिकने करें हों वैसे हम आपको बतादेते हैं यह रॉक गार्डन चंडी गड मिछती था हम चंडी गड़ गए थे लेकिन बाझस तक हम नहीं पहुच पाई किसी कानबस मुझे रिटर्निंग वापस होना परा लेकिन रॉक गार्ड चंडीगेड में यह दो चीज है फ्यमस जिसे जरूर आप देखने का कुछिस कीजेगा ठीक है तो यह भी सवाल पूछा हुआ है कि सुखना जिल कहां इस्थी था है तो चंडीगेड में जहां पर हम घूम करके आ चुके हैं रॉक गार्डन नहीं घूम पाए चुकि किसी काय आद क्या रखना इसमें दो ही याद रखना है कि राउक गार्डन कहां इस्थी था है तो चंडीगड में इसका निर्मान किस ने करवाया बस याद रखना नेक चंदर सेनी और मांकि कुछ नहीं उन्हें से संतावान या अधिकारी इसके बारे मिसेस को सन नहीं पूछा हु निर्मान नेक चंदर सेनी निक्या था देखें रखना निर्मान के सब पत्थर से बना हुँआ करती है देख लिजे और पीछे प्लांट देख रहे हैं यह बहुत अच्छा द्रिस है देखनी लागए देखें किस तरह के एक दो और इमेज दिखाते हैं जिससे के माइड इ टेखनीक लिए जिसके दिल में दिल्चस्पी है जा करके जरूर देख सकते हैं नेक चंदर ने बनाया है और यह राउग गाड़न जो है चंडी गड में इस्तित है और वहां पर एक सुखना जील भी है जो दो चीज फेमस है आप यह भी देख लिजी देख रहे हैं इस तर बस यही तीन कोशन इससे पूछा गया है आगे चलते हैं छेत्रफल के द्रिष्टी से सबसे बड़ा देश कौन सा है चार आप्शन आपके समने दिया हुआ है इनी चार में से आप बता सकते हैं छेत्रफल के द्रिष्टी से दुनिया में सबसे बड़ा देश कोई है तो व चौछा धैस कों है अमिर्का हो और देस कौन है ब्राजील शाथा भारत कौन है भारत यह अस्टालिया जो किसन चहंतरफल को ले करें पूछा हुआ है इसमें दूर पूछा हुआ है कि चहतरफल त्रिष्टी से 20 में सबसे बड़ा तीरakteी कि चीन अबी भारती नगीवर्पती कि रुक चीन अब भारत की मतलए रूस हुआ रूस हुआ को चीन ऐसे कंदा रूसव और जो है साथ में निमर पर भारत हैं कन्फूजन नहीं कीजिएगा चुकि हम बता दिये रुक चीन अब आभारत थीक है ये करम से याद हो जऑगा पूरी तरह से रूसे रूस को से कनाटा चो से चीन और अमिरका बहु से ब्राजील और आ से यहां पोगा अश्टेलिया दुनिया में छठा बड़ा देश अस्टिलिया है अब भारत है सात्मा बड़ा देश इसमें से दो कोस्त को फसी तरसे समझ गए होंगे अब निच्ट क्वेशन चलते हैं नेश्ट्रोन सौई का मुख्यालिक कहां है World Trade Organization इसका फूल फार्म होता है लिट ट्रेड ऑपनेशन औरफिट ओरमांश मतलब GFF एक संगठन जो और्गनाइज करता है यह वर्ल्ल ट्रेट और्गनाइशन डेवलू टीए यह विश वेपार संगठन अब देखिए दुनियों में जितना भी लोग वेपार करता एक देश से दूसरे देश एक दूसरे देश उसको कोई और नाइज करने वाला अच्छी कोई स पूसरे देश में जाएंगे था हम कम टेक्स देंगे ऐसा थोरी होगा नहीं उसके लिए एक रूल बना करके रखा है डबलू टीओ यानि जितना भी दुनिया में बेपार होता है उसको और नाइज कौन करता है तो डबलू टीओ यह विश वेपार संगठन यह संगठन है पूरे दुनिया के जितना भी पेपार होता है उसका एक संगठन है जितना भी रूल नियम बनेगा वह सारा संगठन कौन बनाता है डबलू टीओ तो वही पूस्ता डबलू टीओ का मुख्याले का है तो जनेवा डबलू टीओ की अस्थापना ध्यान जी वर्ल्ट्रेट औ चलाता होगा हुए कीम कीशिशम कुछ पुर्छ घण को किसी चीज को एक और सुशन पाफते है उसका कोई एक रूल नियम होना चाहिए, अब कोई रूल नियम ने, उसका कोई संगठन नहीं, तब तो जो अबान होगा, जैसे मंतर से बेपार करेगा, नहीं, उसके लिए दुनिया में, वर्ल ट्रेड और्गनेशन, यहनि सभी बेपार को संगठित किया हुआ है, उसका एक ओर्गनेशन है, क्या रूल, क्या नियम होना चाहिए, सारा रूल, नियम को बनने का काम, वर्ल ट्रेड और्गनेशन, यहनि 20 वेपार संगठन करता है, 20 वेपार संगठन का मुख्याल है, जनेबा यusions्जेण्र लैंट, शूटजशर लैंड में परता है जनेबा, ठीक है, और इसकी अस्थापना उनिस्वा 95 में हुआ है इससे दो क्वेस्थन एक्जामनर पूछा हुआ आज तक कि वर्ल्ड ट्रेड और्गनेशन का मुख्याले कहां जनेबा दूसरा पूछा कि इसकी अस्थापना का हुआ एक जनवरी उनिस्वा 95 को एकदम ध्यान में रख लिजे इसका एंसर क्या होजगा और से नमर एक चलते हैं कि भारत में राश्र्त लागू करने का अधिकार किसे हैं देखते तीन तरक अपंध होता है एक होता है टीन सब बाबन में और दीन सबड़ साथ में ध्यान दिजोगा तुरम इस से अदोत अपात उपवंद का जो ये प्राब्धान है भाग 18 में 352 अनुच्छेद से लेकर के 360 अनुच्छेद तक में अपात उपवंद के बारे में बताया गया जिसमें याद रखेगा पूछे का कुस्छन अपात उपवंद किस भाग में भाग 18 में वैसे भी जनरली आप याद अपात का ला आँने लगता है 18 में भाग 18 में जो है आपात उपवंद के बारे में कहा गया अपात उपवंद मुक्रूप से 3 अनुच्छेद फेमस है 302 जिसमें राष्टियापात है, 356 जिसमें राष्टपति सासना और 360 जिसमें बित्यापात, बित्या मतलब क्या था, financial, पैसासमंदी problem, ठीक है, जिसमें 302 लग चुका है, 356 भी कई बार लग चुका, लेकिन 360 अभी तक बित्यापात हमारे देश में नहीं लगा, और भगवा अपात याद रख लिएगा, और तीनों अपात किस भाग में, भाग जो है, 18 में, ठीक है, यहां सवाल में आप से पूछा हुआ, कि राष्टिया अपात लागू कौन कर सकता है, यानि 302 कौन कर सकता है, ठीक है, तो 302 जो अनुछित लागू करता हुआ, भारत के राष्ट में राष्टिया अपात लागू होता है, जब कभी सम्मिधावन हम पढ़ाएंगे, एकदम बाड़े की और साप सुत्रा डिटेल समझाएंगे, तो अभी तो हम डिटेल लेने रहें, लेकिन जब कभी भी हम लाएंगे डिटेल में जरूर देखेगा, ठीक है, तो 352 कब ला करके निकल गया, और जो है बिद्रो करना शुरू कर दिया देश में, उस कंडिशन में भी राष्टिया अपात लागू होता है, ठीक है, तो राष्टिया अपात दो कंडिशन में लागू होता है, बाहिया युद या बाहिया आकर्मन, यह बाहरी देश आकर्मन करने बाला तब उस condition में राष्टिया पात लगो जाएगा यानि ससस्तर बिद्रो और बाहिया करवन दो condition में राष्टिया पात लगता है और इसे लगाने का अधिकार किसके पास है राष्ट पती के पास है ठीक है आगे बढ़ते हैं हुई ऐसे सभाण है डैटेरिया रोग किस अंको प्रहावित करता सबसे पहले बात यह ज。 डीप्रिया रोग जो है बेटिय्डिया कारण होता है किसे बेक्तिया कास है यह गला को मुखरूप से प्रहावित करते निय। और उस डिटेल में हम क्लियर कट बता देते हैं यह यह कुशन इंपोर्टेंट है जैसि अभी हम राष्टी अपात से बताएं तो 302 भी इंपोर्टेंट है कौन लागू करता यह इंपोर्टेंट है कब कई से किस कंडिशन में लागू होता है बाहिया आकरमन यह फिर ससस्तर बिद्रू यह भी पूछा हुआ है यह जो नहीं लगा हुआ है और कौन लागू करता है 302वान वह और आश्टी लागू करता है वे हैं आपको बता दिये राष्टी लागू करता है आगे है केंद्रिया गण्ना अनुसंधान के लिए अनुसंधान करेगा एक नए ने भराटी गण्ना का लाएक जैसे चावल उसंधान करता है खोज करता अनुसंधान को मतलब क्या होता है आगे आपका सवाल है कि नापता ज्हकडी पर्यूजना किस राज में इस ती था देखें नापता ज्हकडी बिद्दूत पर्यूजना जो है सतलज नदी पर बनाया गया इस तरह से पंकी घुमते रहे और ताकि मोटर से क्या पैदा हो सके बिजली पैदा मोटर घुमेगा तो बिजली पैदा रहे ठीक है यही पूछ रहा आपको नापता ज्हकडी बिद्दूत पर्यूजना नादी पर बनाया हुआ है और उससे पानी क्या करता है नीचे गिरता और फंकी घुमता है जिससे की मोटर रन होता है और मोटर से क्या निकलता है बिजली निर्मान होते रहता है ठीक है यही पूछ रहा आपको नापता जखड़ी बिदूत पर्योजना किस राज में इस्थित है तो याद रखेगा नापता जखड़ी बिदूत पर्योजना पहल हम P DSS आप को सही करके देंगे आपको बार बार हम काते हैं जो भी बताते स्में कौई टाइप मिश्टिक होत 오래 उस उससरे ध्यान मत दिजीह हम जो भी बीडियो में बताते हूँ वह ही ओथेंटिक हुआटा हम सब्सक्तिक चुक्य ठीक अब ताइप करने में आज किया भासा अंगरेजी रखा है इसलिए एक्जमनर बार-बार पूचता यो यूधी होता है उस ही आज हको एछ बार-बार उठा करके पूचता है तो जम्भू कसमीर का राज जाज उरता है और छोब मंडल में क्या होता है जितना भी बरसा उरसा होता है वो छोब मंडल में होता है और सबसे नीचे छोब मंडल पायाता है आपके लिए यह सब करके रहता है आप एक बार हमें कोमेंट करके जरूर बताएगा कि छोब मंडल को अंग्रेजी में क्या कहते हैं नहीं होगा तो अगले वीडियों क्लियर कर देंगे चुकि यह पूछा हुआ एक जाम है ठीक है तो ध्यान रखेगा हवाहिजाज किस मंडल में उड़ते है ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे एन अन्नोन इंडिया के लेखा का है नीरत सिंग चोधरी याद रख लिएगा नेक्ट सबाल है सार्स में एक का मतलब क्या होता है पहले सार्स समझ लेते हैं कि यह क्या है देखिए सार्स एक जो है कोरणा वायरस की कारण होने वाला संसम में यह जो हता है वारस समंदीथ होता है ध्यान रखेगा और यह संसे प्रोब्लम करता और कभी-कभी जाकरके पूरा घातक साबीध हो जाता है तो फो समयम नशांतल। it is severe सिवियर एक्यूट रिस्पेरेट्री सिंड्रोम ठीक है सिवियर एक्यूट रिस्पेरेट्री सिंड्रोम सिवियर एक्यूट डिस्पेरेट्री सिंड्रोम सिवियर एक्यूट डिस्पेरेट्री सिंड्रोम ठीक है तो यहाँ पर पूछ रहा है कि सार्स में एका मतलब क्या होता सार्स जब भी फखेंलता है तो धियान समंदी प्रॉबलम होता है और सार्स परिवार के ही जो कोरोना आधी आया था मैं रूप से आपको सांस कोई है प्रोबलम कर रहा था पर नौर्बलम भेस को दिक्कत ने होता जब घातक होता था जान भी ले लेता है ठीक है तो सार्स में का मतलब क्या होता है एक यूठ होता है और सर्थ का फूल फॉर्म भी बता दिया आप को और सबसे पहले सारत चीन में बिदी द्वरा किसकी पता लगा था जीवास्मों के पता लगा था जीवास्न मतलब जो बहुत डेंटेंग विधी का परियोग करते हैं जिसमें की कारबन 14 कमूल रूप से परियोग करते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं इसका एंसर क्या जाएगा option कोयाम बंटर यां पूछलोग की तसोब्स द्यूर ऐसे करने की बता दे वेद्टे मुद्रा कि्सें बिधिक रूप से नहीं है यहां मूदुरा लेकर किए अराम से लेगा अब देखें के बहुत सारा फोर्च जो है नेपाल का जो है वह भारत मेभी खडते हैं ठीक अगे भारत के 22 राज के भासा किस अनुसूची में रखा गया है तो देखे ये आठमी अनुसूची में रखा गया है टोटल मिला करके 22 भासा है ठीक है 22 भासा को आठमी अनुसूची में रखा गया है ये एक याद रख लिजेगा 22 भासा है धियान रखेगा 22 भासा है ठीक है आठ अनुसूची है सुरी आठ अनुसूची नी बाइस भासा बारा अनुसूची ध्यान रखेगा बाइस भासा है बारा अनुसूची है बारो अनुसूची में से जो आठवा अनुसूची है उसी में से बाइस भासा को रखा गया है ठीक है और एक भाग को ले करके प 3025 भाग दिखा रहा है और 395 से अधिक अनुछी दिखा रहा है देखे मुल समीधान में 22 भाग और 395 अनुछी दिन थे अभी क्या हो रहा है भाग देखेसा किसी भाग में भाग एक कको ईससे जूर दिया गया किस से जूर करके तो टोटल कितने भाग है तो 22 भाग ठीक है और जो 25 भाग दिखा दे रहा है वो होता है को एक को या दो का खो भाग इस तरह करके 25 पूर गया और 395 अनुच्छदा है अब 395 से बढ़ करके अब ज्यादा कैसे हो गया वही क्या बोले आपको खो गो इस तरह से जोड़ दिया अनुच्छद में जिसके बजल से वह संख्या ज्यादा हो गया लेकिन जब भी एक जम्राइब में आज तक पूछा हुआ है यही केबल पूछा है कि टोटल कितने भाग है तो टोटल 22 भाग है ठीक है आगे बढ़ते हैं तो इसका अंसर क्या हो जागा अंसर जागा अप्स रख लिजेगा ठीक है और detail करके उन्होंने यहीं पूछेगा तब जाकर आप दिजेगा और यहीं सिंपल कुछन बार-बार एक्जामनर ने पूछा है आगे है अखिल भारतिया आयरुवीज्यान संस्थान कहों इस्तिता है आखिल भारतिया आयरुवीज्यान संस्थान न तो सभी देश के लिए पूरे दुनिया का एक नियाले है जिसे अंतराष्टे नियाले करते हैं इसका मुख्याला है हेग में कहा है हेग में option number C is the correct answer आगे यूनिसेप क्या स्थापना कब हुआ यूनिसेप क्या स्थापना 1946 मोय इसे याद रखेंचे आपके वी बूक में technical question में भी यह question दिया हुआ है कर दो कर दो